जय श्री राम। तो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल मौर्य djvlogs में। मैं हूं शोभित मौर्य और दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए एक नया वीडियो लेकर आया हूं। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक डीजे सेटअप के बारे में, जो कि दोस्तों JBL का डीजे सेटअप रहने वाला है। दोस्तों हम आपको इस वीडियो में चार टॉप, दो bass, amplifier, mixer, stabiliser, generator के बारे में जानकारी देने वाले हैं। आपको दोस्तों बताऊंगा कि टॉप में मैंने कौन सा स्पीकर डाला है। दोस्तों हम यहाँ पे जो स्पीकर डालेंगे वो JBL का रहने वाला है, चाहे बेस हो चाहे दोस्तों टॉप हो, ठीक है दोस्तों, JBL का ही स्पीकर डालने वाले हैं। और दोस्तों आपको इसमें प्राइस भी बताने वाले हैं कि दोस्तों हमारे टॉप का क्या प्राइस पड़ेगा, बेस का क्या प्राइस पड़ेगा, स्पीकर का क्या प्राइस पड़ेगा, एम्पलीफायर, मिक्सर, स्टेबलाइजर और जनरेटर का क्या प्राइस पड़ने वाला है। हर एक चीज़ आपको प्राइस के साथ बताने वाला हूँ इस डीजे सेटअप में। और आपको दोस्तों कनेक्शंस भी करके बताऊंगा कि दोस्तों आपको एम्पलीफायर से टॉप के अंदर या बेस के अंदर कैसे कनेक्शंस करने हैं। तो दोस्तों अगर आप भी एक नया डीजे बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए होने वाली है, क्योंकि दोस्तों हम आपको इस वीडियो में एक JBL का डीजे सेटअप तैयार करने वाले हैं, वो भी दोस्तों बहुत ही हाई क्वालिटी में, हाई वाइब्रेशन में, हाई पंच में, हर एक चीज़ नंबर एक की होगी, क्योंकि दोस्तों ये JBL का सेटअप होने वाला है। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल होने वाली है, वीडियो को पूरा जरूर देखना। और दोस्तों हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों बात कर लेते हैं पहले टॉप की। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे जो टॉप यूज़ किया है वो दोस्तों एस आर एक्स सात सौ पच्चीस JBL मॉडल का पंद्रह इंच का यूज़ किया है, जो कि दोस्तों बहुत ही फेमस ये हमारा टॉप कैबिनेट आता है JBL की तरफ से। तो दोस्तों बात कर लेते हैं पहले टॉप कैबिनेट का क्या प्राइस पड़ने वाला है। तो दोस्तों एक टॉप कैबिनेट का प्राइस आपको अप्रोक्स सात हज़ार रुपये पड़ेगा। एक पेयर का दोस्तों हमारा हो जाता है चौदह हज़ार रुपये। बाकी दोस्तों हम यहाँ पे चार कैबिनेट यूज़ करने वाले हैं, तो दोस्तों आप चार का मल्टीप्लाई कर लेना। बाकी दोस्तों लास्ट में आपको मैं टोटल प्राइस भी बताने वाला हूँ। तो, तो दोस्तों आप यहाँ पे चार कैबिनेट्स का प्राइस जोड़ लेना। चलिए बाकी अब दोस्तों बात कर लेते हैं एस आर एस सात सौ पच्चीस JBL मॉडल कैबिनेट के अंदर हम दोस्तों स्पीकर कौन सा डालने वाले हैं। तो दोस्तों स्पीकर हम इसमें JBL का ही डालने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों मैंने बताया था इसमें हम JBL का ही हर एक चीज़ यूज़ करने वाले हैं। तो दोस्तों इसमें हम JBL का स्पीकर यूज़ करने वाले हैं पंद्रह इंचेस में। तो दोस्तों बात कर लेते हैं पहले इस स्पीकर की स्पेसिफिकेशंस के बारे में। बाकी दोस्तों फ्रंट और बैक साइड आप लोग देख ही सकते हैं। बाकी अब बात कर लेते हैं स्पेसिफिकेशंस के बारे में और प्राइस के बारे में। अगर दोस्तों इस स्पीकर की मॉडल नंबर की बात की जाए तो दोस्तों आपको पंद्रह डब्ल्यू पी पाँच सौ पचास देखने को मिल जाता है इस स्पीकर का मॉडल नंबर। और दोस्तों इस स्पीकर के पावर रेटिंग की बात की जाए, वाटेज की बात की जाए तो दोस्तों आपको साढ़े पाँच सौ वाटेज देखने को मिल जाता है इस स्पीकर का वाटेज, जो कि दोस्तों आर एम एस में दिया गया है।
और इस स्पीकर के प्रोग्रामिंग पावर की बात की जाए तो दोस्तों आपको 1100 वाटेज देखने को मिल जाता है। इसके अंदर दोस्तों हम अगर 1100 वाटेज तक का भी आउटपुट दे देते हैं एम्पलीफायर से तो दोस्तों हमारे स्पीकर में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ईजिली हैंडल कर लेगा। इसका दोस्तों प्रोग्रामिंग पावर 1100 वाटेज दिया गया है। अगर दोस्तों इस स्पीकर की इंचेस की बात की जाए तो दोस्तों आपको 15 इंचेस देखने को मिल जाता है इस स्पीकर का साइज़। और दोस्तों इस स्पीकर की सेंसिटिविटी की बात की जाए तो दोस्तों आपको 95.5 डीबी देखने को मिल जाती है इस स्पीकर की सेंसिटिविटी, जो कि दोस्तों बेस्ट दी गई है। काफ़ी अच्छा दोस्तों ये हमारी JBL का स्पीकर आता है साढ़े पाँच सौ वाट इसमें, जो कि दोस्तों JBL आप जानते हैं कितना फेमस ब्रांड है, बहुत ही फेमस ब्रांड है, इसका सामान भी अच्छा आता है। और अगर इस स्पीकर के इम्पीडेंस की बात की जाए तो दोस्तों आपको एटम देखने को मिल जाता है। और इस स्पीकर की फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स की बात की जाए तो दोस्तों आपको 45 हर्ट्ज से लेके पैंतीस सौ हर्ट्ज देखने को मिल जाती है फ्रिक्वेंसी, जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छी आपको इसके अंदर बेस भी मिल जाती है और मिड भी अच्छा खासा मिल जाता है। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छा स्पीकर है JBL मॉडल का पंद्रह डब्ल्यू पी पाँच सौ पचास। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस स्पीकर की प्राइस की कि मार्केट में इसका क्या प्राइस पड़ेगा। तो दोस्तों अप्रोक्स इस स्पीकर का प्राइस आपको चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये पड़ सकता है एक स्पीकर का प्राइस। बाकी दोस्तों हम चार टॉप लिए हैं, चार टॉपों में हमारे स्पीकर लगेंगे आठ, तो दोस्तों आप लोग आठ का मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे टॉप ले लिया और दोस्तों स्पीकर ले लिया और बाकी हमारे टॉप के अंदर नेटवर्क प्लेट लगती है और दोस्तों एच एफ भी लगता है। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं एच एफ की। तो दोस्तों हम यहाँ पे जो H F driver unit use करने वाले हैं वो दोस्तों ए टी I pro का यूज़ करने वाले हैं, वो भी दोस्तों हम सेवन फिफ्टी यूज़ करने वाले हैं, जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छी हमको झनकार ये देता है ट्विटर, इसीलिए दोस्तों हम इसमें seven fifty H F use कर रहे हैं। अगर इसकी प्राइस की बात की जाए तो दोस्तों अप्रोक्स तीन हज़ार रुपये इसका प्राइस देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों सेवन फिफ्टी काफ़ी अच्छी ये हमारे टॉप के लिए होने वाला है एच एफ। तो दोस्तों हमें चाहिए चार, तो दोस्तों आपको चार का मल्टीप्लाई कर लेना है। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं क्रॉसओवर नेटवर्क प्लेट की। तो दोस्तों आपको इसका प्राइस एक हज़ार रुपये एक प्लेट का पड़ जाएगा। तो दोस्तों हमें चाहिए चार, क्योंकि दोस्तों चार हमारे पास टॉप हैं, एक मिनट में एक ही हमारी क्रॉसओवर नेटवर्क प्लेट लगती है, वो भी एच एफ के लिए। तो दोस्तों चार का आपको चार हज़ार रुपये पड़ जाएगा क्रॉसओवर नेटवर्क प्लेट का, ठीक है दोस्तों। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि दोस्तों हमारा एक टॉप कंप्लीट कितने रुपए का बैठ जाता है। तो दोस्तों एक टॉप में हमारा एक नेटवर्क प्लेट होता है, एक एच एफ होता है, दो स्पीकर होते हैं और दोस्तों एक होता है हमारा कैबिनेट। तो दोस्तों एक टॉप का प्राइस अप्रोक्स आपको चालीस हज़ार रुपये पड़ जाता है। JBL मॉडल का कैबिनेट होगा, स्पीकर भी हमारा दोस्तों JBL का ही होगा। तो दोस्तों एक टॉप आपका बैठ जाता है चालीस हज़ार का। तो दोस्तों आपके चार टॉप हो जाते हैं चार चक्कू सोलह, एक लाख साठ हज़ार के। ठीक है दोस्तों, चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं बेस की। तो दोस्तों बेस यहाँ पे जो हम लेने वाले हैं उसके पहले कैबिनेट की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों कैबिनेट जो हम इसमें यूज़ करने वाले हैं बेस के लिए, वो दोस्तों JBL मॉडल का ही यूज़ करने वाले हैं कैबिनेट एस आर एक्स सात सौ अट्ठाईस, जो कि दोस्तों डुअल कैबिनेट होने वाला है। इसमें दोस्तों हमारे दो स्पीकर लगते हैं, इसीलिए दोस्तों इसका डुअल कैबिनेट इसका आता है। एक कैबिनेट के प्राइस की बात की जाए तो दोस्तों आपको अप्रोक्स पचासी सौ से लेके नौ हज़ार रुपये देखने को मिल जाता है एक कैबिनेट का प्राइस, जो कि दोस्तों बेस्ट है। अब बात कर लेते हैं हम इसमें स्पीकर कौन सा डालेंगे। इसमें दोस्तों हम JBL ब्रांड का ही स्पीकर डालने वाले हैं। तो इस स्पीकर के पहले मॉडल नंबर की बात की जाए तो दोस्तों JBL अठारह डब्ल्यू पी बारह सौ देखने को मिल जाता है इस स्पीकर का मॉडल नंबर, जो कि दोस्तों काफ़ी अच्छा ये स्पीकर आता है JBL ब्रांड का। 1200 वाट्स में ये हमारा स्पीकर होने वाला है और 18 इंच में होने वाला है, जो कि दोस्तों बहुत ही बेस्ट बेस स्पीकर है। और अगर दोस्तों इस स्पीकर की इम्पीडेंस की बात की जाए तो दोस्तों आपको एटम देखने को मिल जाता है इस स्पीकर का इम्पीडेंस। और इस स्पीकर की वाट्स की बात की जाए तो दोस्तों मैंने आपको बताया था 1200 वाट्स आरएमएस में ये हमारा एक स्पीकर आता है। अगर दोस्तों इस स्पीकर की प्रोग्रामिंग पावर की बात की जाए तो दोस्तों आपको 2400 वाट्स देखने को मिल जाता है आरएमएस पावर में। इसमें दोस्तों हम अगर 2400 वाट्स तक का भी आउटपुट दे देंगे तो दोस्तों हमारे स्पीकर में कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। और अब बात कर लेते हैं इस स्पीकर की प्राइस की। तो दोस्तों अप्रोक्स इस स्पीकर का प्राइस आपको सोलह हज़ार से लेके सत्रह हज़ार रुपये पड़ सकता है एक स्पीकर का प्राइस, जो कि दोस्तों बारह सौ वाट इसमें यह हमारा स्पीकर होने वाला है अठारह इंच में JBL ब्रांड का, जो कि दोस्तों बेस्ट है। तो दोस्तों हमें चाहिए चार स्पीकर, क्योंकि दोस्तों हम यहाँ पे दो बेस रेडी करने वाले हैं। तो दोस्तों चार स्पीकर का प्राइस आप लोग मल्टीप्लाई कर लेना है। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं हमारा एक डुअल बेस कितने रुपए का बैठ जाता है। तो दोस्तों एक डुअल बेस हमारा अप्रोक्स बयालीस हज़ार रुपये आपको एक बेस का प्राइस पड़ जाता है। तो दोस्तों हमें चाहिए दो डुअल बेस, तो दोस्तों दो डुअल बेस का आपको अप्रोक्स प्राइस पड़ जाएगा चौरासी हज़ार रुपये। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पे हमारे बेस और टॉप कंप्लीट हो चुके हैं। अब बात कर लेते हैं हम एम्पलीफायर कौन सी लेंगे टॉप को चलाने के लिए और बेस को चलाने के लिए। तो दोस्तों बात कर लेते हैं पहले टॉप के लिए हम एम्पलीफायर कौन सी लेने वाले हैं टॉप को चलाने के लिए, क्योंकि दोस्तों हमारे पास चार टॉप हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों जो हम यहाँ पे एम्पलीफायर लेने वाले हैं टॉप के लिए वो दोस्तों हम स्ट्रेंजर कंपनी की लेने वाले हैं एस पी बी फोर के एम्पलीफायर, जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छी ये हमारी एम्पलीफायर आती है स्ट्रेंजर कंपनी की चार हज़ार वर्ड्स में, क्योंकि दोस्तों ये हमारी स्ट्रॉन्ग हमारी एम्पलीफायर है और दोस्तों लॉन्ग टाइम तक चलने वाली है। तो दोस्तों अगर दोस्तों इस एम्पलीफायर के पावर आउटपुट की बात की जाए तो दोस्तों ये हमारा एम्पलीफायर टू ओम पे 2000 वाटेज निकाल के आउटपुट देता है पर चैनल। ये दोस्तों हमारा एम्पलीफायर दो चैनल में आता है। अब बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के पावर सप्लाई की। दोस्तों आपको 220 वोल्टेज पे इस एम्पलीफायर को चलाना है, जो कि दोस्तों काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। और अब बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर की प्राइस की। तो दोस्तों आपको अप्रोक्स छत्तीस हज़ार से लेके अड़तीस हज़ार रुपये प्राइस पड़ सकता है इस एम्पलीफायर का S P B four K stranger company की तरफ से जो आती है ये हमारी एम्पलीफायर। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने टॉप के लिए एम्पलीफायर ले ली है। अब बात कर लेते हैं बेस के लिए हम कौन सी एम्पलीफायर लेंगे, जो कि दोस्तों काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिले, क्योंकि दोस्तों बेस बहुत ही मायने रखता है हमारे डीजे के लिए। तो दोस्तों जो हम यहाँ पे बेस के लिए एम्पलीफायर लेने वाले हैं वो दोस्तों हम एन एक्स आइडियो की एम्पलीफायर लेने वाले हैं एम टी सोलह ज़ीरो वन, जो कि दोस्तों बहुत ही पॉपुलर ये हमारी एम्पलीफायर है है बेस के लिए एम्पलीफायर, जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छी आती है एम्पलीफायर, इसीलिए काफ़ी लोग इसको पसंद भी करते हैं इस एम्पलीफायर को और इस ब्रांड को भी। और अब बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के पावर आउटपुट की। तो दोस्तों ये हमारा एम्पलीफायर फोर ओम में बाईस सौ पचास वाटेज निकाल के आउटपुट देता है आरएमएस पावर में, जो कि दोस्तों दोनों चैनल में ये हमारा एम्पलीफायर बाईस सौ पचास वाटेज निकाल के आउटपुट देता है। क्योंकि दोस्तों हम यहाँ पे बाकी टू ओम और दोस्तों एट ओम की बात नहीं कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों हमें फोर ओम की ही आवश्यकता पड़ेगी टॉप के कनेक्शंस के लिए। बाकी दोस्तों आपको कनेक्शंस भी आगे बताने वाला हूँ। और अब बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के डंपिंग फैक्टर की। तो दोस्तों आपको एक हज़ार देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों बेस के लिए बहुत ही अच्छा दोस्तों डंपिंग फैक्टर इस एम्पलीफायर के अंदर दिया गया है। बहुत ही अच्छा आपको पंच बेस वाइब्रेशन काफ़ी अच्छा इस एम्पलीफायर के द्वारा मिलेगी स्पीकर के अंदर। और दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स की। तो दोस्तों आपको बीस हज़ार से लेकर बीस हज़ार हर्ट्ज देखने को मिल जाती है इस एम्पलीफायर की फ्रिक्वेंसी, जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छी आपके लिए होने वाली है एम्पलीफायर के लिए भी और स्पीकर के लिए भी। और दोस्तों अगर इस एम्पलीफायर के वेट की बात की जाए तो दोस्तों आपको 47 केजी देखने को मिल जाता है इस एम्पलीफायर का वेट, जो कि दोस्तों काफ़ी वज़न में ये हमारा एम्पलीफायर आता है। और अब बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर की प्राइस की। तो दोस्तों अप्रोक्स इस एम्पलीफायर का प्राइस आपको साठ हज़ार से लेके बासठ हज़ार रुपये में ये एम्पलीफायर मिल जाएगा। मार्केट में प्राइस दोस्तों ऊपर नीचे होता रहता है, वहाँ पे दोस्तों आप लोग मैनेज कर लीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने टॉप भी ले लिया, बेस भी ले लिया और एम्पलीफायर्स भी ले ली दो। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मिक्सर की। तो दोस्तों यहाँ पे जो हम मिक्सर लेने वाले हैं वो दोस्तों डीजे मिक्सर लेने वाले हैं न्यूमार्क कंपनी का एम फोर मिक्सर, जो कि दोस्तों थ्री चैनल में आता है। दोस्तों ऑलरेडी मैंने इस मिक्सर के ऊपर एक वीडियो डाल रखा है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप वीडियो देख लेना, पूरी जानकारी इस मिक्सर की दी है मैंने। तो दोस्तों इसकी प्राइस की बात की जाए तो दोस्तों अप्रोक्स इस मिक्सर की प्राइस आपको दस हज़ार से लेके बारह हज़ार रुपये प्राइस पड़ सकता है, जो कि दोस्तों बेस्ट दिया गया है इस मिक्सर का प्राइस।
और अब बात कर लेते हैं स्टेबलाइज़र की। तो दोस्तों यहाँ पे जो मैं स्टेबलाइज़र यूज़ करने वाला हूँ वो दोस्तों दस के वी ए का यूज़ करने वाला हूँ, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे हमने एम्पलीफायर भी काफ़ी हाई वाटेज में यूज़ की हैं, स्पीकर भी काफ़ी हाई वाटेज में है। तो दोस्तों हम यहाँ पे दस के वी ए का ही स्टेबलाइज़र यूज़ करेंगे। पहले आपको बता देता हूँ स्टेबलाइज़र यूज़ क्यों करते हैं। दोस्तों हम स्टेबलाइज़र इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि दोस्तों कभी कभार क्या होता है कि हमारे जो घर की एसी करंट है वो कम आती है, मतलब डेढ़ सौ या दो सौ आती है, तो दोस्तों हम स्टेबलाइज़र से बढ़ा भी सकते हैं। इसीलिए दोस्तों हमें स्टेबलाइज़र यूज़ करना चाहिए। कभी कभार दोस्तों हमारे घर में सप्लाई जो आती है वो ढाई सौ तक की भी आती है, तो दोस्तों हम स्टेबलाइज़र से कम भी कर सकते हैं। इसीलिए दोस्तों स्टेबलाइज़र का यूज़ किया जाता है। बाकी एम्पलीफायर की भी सेफ्टी रहती है, क्योंकि दोस्तों हम अगर सही वोल्टेज में चलाएंगे एम्पलीफायर को तो दोस्तों हमारी एम्पलीफायर भी नहीं जलती हैं इतनी जल्दी और अच्छा प्रोग्राम भी कराती हैं। तो दोस्तों इस स्टेबलाइज़र को आप चाहें तो इलेक्ट्रॉनिक की शॉप से बनवा भी सकते हैं, चाहे तो दोस्तों आप बनाए बनाए भी ले सकते हैं। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं जनरेटर की। तो दोस्तों हम यहाँ पे जो जनरेटर लेंगे इस डीजे सेटअप को चलाने के लिए वो दोस्तों हम पंद्रह के वी का लेंगे। पंद्रह के वी से दोस्तों हमारा जनरेटर कम नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारा दोस्तों जनरेटर बैठने लगेगा जब हम बेस खोलेंगे। इसीलिए दोस्तों आप पंद्रह के वी का जनरेटर कम से कम लिए, बाकी दोस्तों आप बीस या पच्चीस तक का भी के वी का ले सकते हैं, जो कि दोस्तों आपके लिए बेस्ट रहने वाला है। तो दोस्तों हम यहाँ पे जनरेटर का प्राइस नहीं बताने वाले हैं और ना ही हम इस डीजे सेट में प्राइस इसका ऐड करने वाले हैं। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं कनेक्शंस की कि दोस्तों हम एम्पलीफायर से टॉप में कैसे कनेक्शंस करने हैं। दोस्तों यहाँ पे हमने सब कुछ ले लिया, बाकी आपको कनेक्शंस आप सही तरीके से करने हैं, तभी दोस्तों आपको अच्छा आउटपुट मिल पाएगा। वो मैचिंग से हिसाब से आपको करने हैं कनेक्शंस। तो मैं यहाँ पे बताता हूँ। तो दोस्तों पहले बात कर लेते हैं टॉप के कनेक्शंस की। तो दोस्तों यहाँ पे जो मैंने एम्पलीफायर ली है टॉप को चलाने के लिए, वो स्ट्रेंजर कंपनी की एस पी बी फोर के एम्पलीफायर ली है, जो कि दोस्तों हमारा ये एम्पलीफायर टू ओम पे प्रत्येक चैनल में दो हज़ार वाट आउटपुट निकाल के देता है टू ओम में। एक दोस्तों टॉप का हमारा जो इम्पीडेंस बनता है वो दोस्तों फोर ओम बनता है। और दोस्तों दो टॉप का हम जब पैरेलल में कनेक्शंस करते हैं तो दोस्तों हमारा इम्पीडेंस बन जाता है टू ओम। तो और दोस्तों हमारे स्पीकर्स का वाटेज बन जाता है दोस्तों चौबीस सौ वाटेज, मतलब दोस्तों हमारा दो टॉप बन जाते हैं टू ओम के और दोस्तों चौबीस सौ वाटेज बन जाता है। और हमारा एम्पलीफायर टू ओम पे दो हज़ार वाटेज निकाल के आउटपुट देता है। तो हम एक चैनल पे दो टॉप चला सकते हैं, जो कि हमारे एम्पलीफायर का तीन सौ वाटेज कम भी रहेगा। तो दोस्तों कोई बात नहीं, हमारा स्पीकर नहीं जलेगा, इसीलिए दोस्तों हम एक चैनल पे दो टॉप चलाएंगे।
काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलने वाला है। और दोस्तों आप दूसरे चैनल पे भी आप दो टॉप चला सकते हैं, इसी तरह काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलने वाला है। और अब बात कर लेते हैं बेस के लिए जो हमने एम्पलीफायर ली है वो दोस्तों एन एक्स I D O की एम डी सोलह ज़ीरो वन एम्पलीफायर ली है। वो दोस्तों हमारी एम्पलीफायर फोर ओम पे बाईस सौ पचास वाटेज निकाल के आउटपुट देती है प्रत्येक चैनल में। तो दोस्तों हम यहाँ पे दो बेस लिए हैं, तो दोस्तों एक बेस का दोस्तों हमारा जो वाटेज बनता है वो दोस्तों चौबीस सौ वाटेज बनता है फोर ओम का, क्योंकि दोस्तों हमारा एक स्पीकर एट ओम का है। जब हम एट एट ओम और एट ओम को पैरेलल में कनेक्शंस करते हैं तो दोस्तों हमारा ओम घट जाता है। तो दोस्तों हमारे यहाँ पे फोर ओम हो गया, चौबीस सौ वाटेज हमारा बेस का वाटेज हो गया और हमारा एम्पलीफायर फोर ओम पे बाईस सौ पचास वाट निकाल कर आउटपुट देता है। तो हम इजीली एक चैनल पे चला सकते हैं फोर ओम पे, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा हमारे स्पीकर्स का। दोस्तों अगर डेढ़ सौ वाट ज़्यादा भी रहेगा तो दोस्तों हमारे स्पीकर नहीं इतनी जल्दी जलेगा, खुल के भी बजाइएगा तब भी दोस्तों हमारे स्पीकर नहीं जलने वाला है। तो दोस्तों आप एक एक चैनल पे एक एक डुअल बेस चला सकते हैं, जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा, एकदम तबाही ला देंगे जब आप इस डीजे सेटअप को बजाएंगे जहां पर भी, क्योंकि दोस्तों JBL ब्रांड आप जानते हैं कितनी धमाकेदार होता है, कोई ना कोई दोस्तों इसको यूज़ करता ही है। काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है JBL ब्रांड के स्पीकर से और एम्पलीफायर भी मैंने यहाँ पे बहुत ही तगड़ी वाली यूज़ की है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे आपको पूरी जानकारी दे दी है इस JBL DJ setup के बारे में। चार टॉप जो कि हैं दोस्तों, दो बेस हैं और एम्पलीफायर है, मिक्सर है और दोस्तों हमारा स्टेबलाइज़र है और जनरेटर है। इसकी मैंने पूरी जानकारी दे दी है। और आपको दोस्तों बता दूं, प्राइस जो मैंने बताया है वो मार्केट में कम ज़्यादा होता रहता है, वहाँ पे दोस्तों आप लोग मैनेज कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे जो प्राइस बताता हूँ वो दोस्तों लगभग बताता हूँ और ऑनलाइन प्राइस बताता हूँ। मुझे दोस्तों कोई फिक्स नहीं रहता कि दोस्तों इसका ही इतना ही प्राइस पड़ेगा। तो दोस्तों आप प्राइस मैनेज कर लीजिएगा। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे आपको इस डीजे सेटअप के बारे में पूरी जानकारी दे दी है। अगर दोस्तों कोई भी चीज़ छूट गई हो तो दोस्तों आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके प्रश्न का उत्तर दे दूंगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों वीडियो आपको थोड़ी सी अगर नॉलेजेबल लगी हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके जाएं एंड चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि दोस्तों मैं आप सभी के लिए डीजे से रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।